Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel SATGURU INSTITUTE. I hope you all fine. So friends, आज हम पोइट्री सेक्शन की third poem A Ballad of Sir Pertab Singh करेंगे। इससे पहले हमने मेन कोर्स बुक के फोर चैप्टर्स कर लिए। Lesson one the happy prince, lesson two where is science taking us, lesson three secret of happiness and lesson four the gift for Christmas. In four chapters के क्वेश्चन आंसर्स भी हमने कर लिए हैं। इसके अलावा पोइट्री सेक्शन की two poems, first poem character of a happy man and second poem death the leveller भी कर ली है। इन पोएम्स के क्वेश्चन आंसर्स भी कंप्लीट हो चुके हैं। इसके अलावा चैप्टर्स की इंग्लिश प्रोज सेक्शन नाम से अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, पोएम्स की इंग्लिश पोइट्री सेक्शन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और क्वेश्चन आंसर्स की question answers of all chapter नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। इन तीनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे पोइट्री सेक्शन की third poem A Ballad of Sir Pertab Singh. So friends, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है। प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। सो फ्रेंड्स, पोएम शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने कुछ difficult words को highlight किया है और उनके मीनिंग्स मैंने हिंदी में साथ में लिखे हैं। इसके अलावा स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स भी लिखे हैं ताकि आपको जो पोएम है अच्छे से समझ आ जाए और आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना आए। So let's start A Ballad of Sir Pertab Singh. So friends, जो बैलेड होता है उसका मीनिंग होता है कथात्मक गीत, यानी कि ऐसा गीत या ऐसी कविता जिसके द्वारा आपको कोई कहानी सुनाई जाए उसे हम कहते हैं बैलेड। सर प्रताप सिंह, जो सर प्रताप सिंह थे वो जोधपुर के राजा थे, सम्राट थे। यानी कि इस पोएम में हम पढ़ेंगे सर प्रताप सिंह की कहानी के बारे में एक पोएम के। In the first year of him that first was emperor and king. So friends, यहाँ पर जो हिम है वो प्रताप सिंह को कहा गया है। अभी उन्हें सम्राट बने हुए, राजा बने हुए एक साल भी पूरा नहीं हुआ था, यानी कि उनका शासन संभालने का पहला साल अभी चल रहा था। A rider came to the rose red house, the house of Pratap Singh.
एक राइडर यानी कि एक घोड़सवार प्रताप सिंह के घर आता है रोज रेड हाउस में। सो फ्रेंड्स, जो रोज रेड हाउस है वो प्रताप सिंह के घर का नाम है। वो नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि पहले के समय में जो महल हुआ करते थे वो लाल रंग के पत्थरों के बना हुआ करते थे, इसीलिए प्रताप सिंह के महल का नाम था rose red house. Second stanza है, young he was and an Englishman and a soldier hilt and heel. Second stanza में कवि है वो ये कहते हैं कि वो जो घोड़सवार था प्रताप सिंह के घर आए थे वो एक युवा था यानी कि जवान व्यक्ति था, एक अंग्रेज था, इंग्लिशमैन था, एंड ऊपर से लेके नीचे तक यानी कि तलवार की मुठ से लेकर पैर की एड़ी तक वो एक सोल्जर, एक सैनिक था। And he struck in Pratap's heart as the steel strikes on steel. So friends, यहाँ पर जो स्ट्रक का मीनिंग है वो बाय मिस्टेक गलत लिखा गया है। तो यहाँ पर जो कवि है वो ये कहते हैं कि जैसे एक स्टील दूसरे स्टील से टकराता है तो तब एक चिंगारी सी उत्पन्न होती है, एक आग सी ज्वाला सी निकलती है। वैसे ही जब प्रताप सिंह ने यंग इंग्लिश मैन को अपने महल में, अपने घर में देखा तो उसके दिल में भी एक ज्वाला, एक आग सी उत्पन्न हुई थी। सो फ्रेंड्स, इन टू स्टैंजास में पोएट कहते हैं कि जो प्रताप सिंह थे वो जोधपुर के राजा थे, सम्राट थे। उन्हें अभी राजा बने हुए एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ था, यानी कि उनके शासन का पहला साल चल रहा था। उनके घर यानी कि रोज रेड हाउस में एक घुड़सवार आता है और वो घुड़सवार बहुत ही यंग होता है, इंग्लिश मैन होता है और ऊपर से लेके नीचे तक वो एक सोल्जर होता है। जब प्रताप सिंह सोल्जर को देखता है, इंग्लिशमैन को देखता है, तो उसके दिल में एक चिंगारी सी उत्पन्न होती है। जैसे एक स्टील दूसरे स्टील से टकराकर उत्पन्न होती है, वैसे ही चिंगारी प्रताप सिंह के दिल में उत्पन्न हुई थी। सो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं इन स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, name the poem and the poet. इस कविता का और कवि का नाम बताइए। तो इसका आंसर है, the name of the poem is A Ballad of Sir Pertab Singh and the poet is Sir Henry Newbolt. यानी कि ये जो पोएम है इसका नाम है A Ballad of Sir Pertab Singh और इस पोएम के कवि का नाम है Sir Henry Newbolt. So friends, question number second है, Who came to Pratap Singh house? जो प्रताप सिंह थे, जो राजा थे, उनके घर पर कौन आता है? A young English rider came to Pratap Singh house. एक जवान युवा अंग्रेज घोड़सवार प्रताप सिंह के घर आता है। What was the house called? Pratap Singh के घर को क्या कहते थे? The house was called Rose Red House. उनके घर को रोज रेड हाउस कहते थे क्योंकि उनका जो घर था वो लाल रंग के पत्थरों का बना हुआ था। Question number fourth, how long had Pratap Singh been the king? जो प्रताप सिंह थे उन्हें राजा बने हुए कितना समय हुआ था? तो हमने फर्स्ट स्टैंजा में ही पढ़ा था कि उन्हें राजा बने हुए अभी एक साल भी कंप्लीट नहीं हुआ था, यानी कि उनका शासन संभालने का पहला साल अभी चल रहा था। तो इसका आंसर होगा he was in the first year of his rule. वो अपने शासन के पहले साल में ही थे, यानी कि वो उनका पहला साल चल रहा था। सो फ्रेंड्स, ये थे हमारे टू स्टैंजास और उसके क्वेश्चन आंसर्स। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट पोएम के stanzas. Beneath the morning star they rode, beneath the evening sun, and their blood sang to them as they rode that all good wars are won. Pratap Singh थे और जो इंग्लिश मैन थे वो दोनों ही सुबह जल्दी यानी कि अर्ली मॉर्निंग और शाम के समय सनसेट के टाइम तक दोनों ही सुबह से लेकर शाम तक घुड़सवारी करते रहते थे। And their blood sang to them as they rode that all good wars are won. और जब भी वो दोनों घुड़सवारी करते तो वो दोनों के जो ब्लड था, जो रक्त था, खून था, वो एक ही गीत गाता था, that all good wars are won, कि जो भी युद्ध मानवता की भलाई के लिए लड़े जाते हैं वो सभी युद्ध एक जैसे होते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा है, they told their tales of love of women, their tales of east and west. वो दोनों ही एक दूसरे को अपने अपने प्यार की कहानियाँ सुनाते, अपने अपने देशों की कहानियाँ सुनाते, पूर्वी देश और पश्चिम देश की कहानियाँ सुनाते। But their blood sang that of all their loves they loved a soldier best. But जो उनका ब्लड था, जो उनका खून था, रक्त था, वो एक ही गीत गाता था कि वो सबसे ज़्यादा एक सोल्जर, एक सैनिक को प्यार करते हैं। सो फ्रेंड्स, इन स्टैंजास में पोएट यही बताते हैं कि जो प्रताप सिंह थे और जो इंग्लिशमैन थे वो साथ में समय बिताते थे, सुबह से लेकर शाम तक घुड़सवारी करते, एक दूसरे को अपनी अपनी कहानियाँ सुनाते, अपने अपने देशों की कहानियाँ सुनाते और उनका जो ब्लड था वो यही गीत गाता था। वो उनके ब्लड में से एक ही आवाज़ आती थी कि जो सभी युद्ध होते हैं मानवता की भलाई के लिए लड़े गए वो सब एक जैसे होते हैं और वो सबसे ज़्यादा एक सोल्जर को, एक सैनिक को प्यार करते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं इस स्टैंजा के क्वेश्चन आंसर्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हु वर द राइडर्स। तो इसका आंसर है the two riders were Pratap Singh and an English soldier. एक जो राइडर था वो था प्रताप सिंह, जोधपुर का राजा, और दूसरा जो राइडर था वो था इंग्लिश सोल्जर यानी कि एक अंग्रेज सैनिक। क्वेश्चन नंबर सेकंड है how did they feel while riding together. जो वो दोनों इकट्ठे राइडिंग करते, घुड़सवारी करते तो उन्हें कैसा महसूस होता था? तो इसका आंसर है they felt very brave and happy. जो वो एक दूसरे के साथ घुड़सवारी करते तो उन्हें बहादुर महसूस होती, उन्हें अपने आप में एक कॉन्फिडेंस फील होता और उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती। क्वेश्चन नंबर थर्ड है how did they feel about wars. जो युद्ध हैं उनके बारे में उन दोनों का क्या ख्याल था? तो इसका आंसर है he realised that all good wars are one. वो महसूस करते, वो बताते हैं, उनका जो ब्लड है वो यही गीत गाता है कि जो भी युद्ध मानवता की भलाई के लिए लड़े जाते हैं वो सभी युद्ध एक जैसे होते हैं। Question number fourth, how long did the two continue riding together. यानी कि कितना समय, टू मीन्स यहाँ पर प्रताप सिंह और इंग्लिश सोल्जर को कहा गया है, दोनों ये कंटिन्यू लगातार कितना समय राइडिंग करते, घुड़सवारी करते इकट्ठे। तो इसका आंसर है they continue to ride from morning till evening. दोनों ही जो प्रताप सिंह थे और इंग्लिश सोल्जर थे वो दोनों ही सुबह से लेकर शाम तक घुड़सवारी करते थे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा स्टैंजा है और क्वेश्चन आंसर है कंप्लीट होते हैं। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट स्टैंजा को। So ran their joy the allotted days, till at the last day's end the shadow stilled the rose red house and the heart of Pratap's friends. So friends, allotted days का मीन्स होता है निर्धारित दिन।
जब व्यक्ति का जन्म होता है तब उसका मृत्यु का समय भी निश्चित होता है। जो मृत्यु है वो आती ही आती है, वो अमर नहीं होता है। तो इसी तरह से जो अलॉटेड डेज थे, यानी कि जो निर्धारित दिन थे, वो खुशियों से भरे थे। जो उनका जीवन था वो खुशियों से भरा बीत रहा था और ये जो जीवन था खुशियों से भरा हुआ वो लास्ट डे के एंड तक चला। The shadow stilled the rose red house and the heart of Pratap's friend. और रोज रेड हाउस एक दिन सुन पड़ गया था एक साए की वजह से, और जो प्रताप का फ्रेंड था यानी कि इंग्लिश सोल्जर था वो भी सूना पड़ गया था, वो भी सुन पड़ गया था। अचानक ही ऐसा कुछ हुआ जिसकी वजह से रोज रेड हाउस और प्रताप का जो दोस्त था वो सूना पड़ गया था। When morning came in narrow jest, the soldier face they hid. ऐसा क्या हुआ था कि अचानक से जो रोज रेड हाउस था और प्रताप का फ्रेंड था वो सूना पड़ गया था। इसका मीनिंग ये है कि जो प्रताप का दोस्त था, इंग्लिश सोल्जर था, उसकी अचानक मृत्यु हो गई थी, जिसकी वजह से जो रोज रेड हाउस था वो सूना पड़ गया था। वो इसीलिए सूना पड़ गया था महल, क्योंकि जो प्रताप सिंह था, जो महल का राजा था, वो बहुत ज़्यादा अपने दोस्त की मृत्यु के कारण दुखी था, इसीलिए सारा पैलेस भी उसके दुख में दुखी था। तब जब सुबह हुई तो जो सोल्जर का फेस था, जो उसके फ्रेंड का फेस था, उसे ताबूत में छुपा दिया गया। And over his fast dreaming eyes shut down the narrow lid. और जो सोल्जर की फास्ट ड्रीमिंग आईज थी, यानी कि सपने देखने वाली आंखें थी, उसे ताबूत के ढक्कन के साथ बंद कर दिया गया। सो फ्रेंड्स, इस स्टैंजा में जो पोएट है वो यही कह रहे हैं कि जो भी प्रताप सिंह के फ्रेंड को डेज अलॉट किए गए थे उन दिनों में उसने पूरा इंजॉयमेंट किया और ये इंजॉयमेंट लास्ट डे के एंड तक चला। अचानक उसकी मृत्यु के कारण जो महल था रोज रेड हाउस वो सूना पड़ गया था और जब सुबह हुई तो सोल्जर के फेस को ताबूत में छुपा दिया गया और उसकी तेज सपने देखने वाली आंखों को भी ताबूत के ढक्कन के साथ बंद कर दिया गया। सो फ्रेंड्स, चलिए इस स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, who was Pratap's friend? Pratap का दोस्त कौन था? Pratap's friend was an English soldier. तो प्रताप सिंह का जो दोस्त था वो एक अंग्रेज सैनिक था। Question number two, What happened to the friend? Pratap के दोस्त को क्या हो गया था? तो इसका आंसर है द फ्रेंड डाइड सडनली। जो उसका दोस्त था उसकी अचानक मृत्यु हो गई थी। Question number 3, how did the two feel while living together? दोनों जो इकट्ठे रहते थे तब उन्हें कैसा महसूस होता था? They felt very happy while living together. जब प्रताप सिंह और उसके दोस्त इकट्ठा समय बिताते थे, इकट्ठे घुड़सवारी करते थे, बातें करते थे, तो उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होती थी, वो बहुत ज़्यादा आनंद मानते थे। Question number 4, explain the shadow still the rose red house. इस लाइन को हमें एक्सप्लेन करना है, इसका वर्णन करना है। तो इसका आंसर है Pratap's heart was filled with sorrow over the death of a friend. जो प्रताप का मन था, दिल था, बहुत ज़्यादा दुखी था क्योंकि उसके फ्रेंड की मृत्यु हो गई थी। The entire palace was covered in a shadow grief. और जो पैलेस था, जो महल था, वो भी दुख के साए के साथ ढका हुआ था। सो फ्रेंड्स, ये थे स्टैंजाज और उसके क्वेश्चन आंसर्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए देखते हैं हमारे next stanzas.
Three were there of his race and creed, three only and no more. They could not find to bear the dead a fourth in all Jodhpur. इस स्टैंजा में कहा गया है कि पूरे जोधपुर में सिर्फ तीन ही व्यक्ति थे जो प्रताप सिंह के दोस्त की जाति और धर्म के थे। उन तीनों ने पूरे जोधपुर में चौथे व्यक्ति को ढूंढा जो प्रताप सिंह के फ्रेंड की अर्थी को कंधा दे सके, पर उन्हें कोई भी ऐसा चौथा व्यक्ति नहीं मिला जो प्रताप सिंह के दोस्त की अर्थी को कंधा दे सके। नेक्स्ट स्टैंजा है, O Maharaj of your good grace, send us a sweeper here, a sweeper has no caste to lose even by an alien bear. तीन अंग्रेज होते हैं, वो महाराज से कहते हैं कि आपकी बहुत ज़्यादा कृपा होगी अगर आप हमें एक सफाई कर्मचारी भेज दें, क्योंकि जो सफाई कर्मचारी होता है उसे अपनी जाति को खोने का कोई डर नहीं होता है, वो अपनी जाति को कभी भी भ्रष्ट नहीं कर सकता है, चाहे वो किसी भी धर्म, किसी भी जाति, किसी भी व्यक्ति की अर्थी को उठाए, किसी भी व्यक्ति की अर्थी को कंधा दे। इसीलिए उन्होंने सम्राट से कहा था कि वो उन्हें एक स्वीपर भेज दें। तो चलिए इसके क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, there were three of his race and creed, Which race has been mentioned here? तो इसका आंसर है the caste and creed of the British Englishman is mentioned here. उन तीन व्यक्तियों की जो कास्ट थी वो थी ब्रिटिश की, यानी कि वो अंग्रेज जाति के व्यक्ति थे। Question number second, what could they not find in all Jodhpur? वो पूरे जोधपुर में क्या नहीं ढूंढ पाए? तो इसका आंसर है they could not find the fourth person of British race and creed throughout Jodhpur to carry the bier of a foreigner. वो तीन व्यक्ति पूरे जोधपुर में अंग्रेज जाति और धर्म के किसी भी चौथे व्यक्ति को नहीं ढूंढ पाए जो कि प्रताप सिंह के फ्रेंड की अर्थी को कंधा दे सके। Question number third, what did they request the king to do? उन तीन व्यक्तियों ने किंग से क्या रिक्वेस्ट की थी? तो इसका आंसर है he requested the king to send a sweeper to carry a foreigner's bier. तो उन तीन व्यक्तियों ने किंग से प्रार्थना की थी, रिक्वेस्ट की थी कि वो एक सफाई कर्मचारी को भेज दें ताकि वो उनकी फ्रेंड की अर्थी को कंधा दे सके। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो स्टैंजा और क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। सो फ्रेंड्स, आप जो टेलीग्राम चैनल है SATGURU INSTITUTE को ज्वाइन कर सकते हैं। इस चैनल में आपको सभी चैप्टर्स की पीडीएफ, सभी क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ मिल जाएगी। जो भी आपके वीडियोस के अपडेट्स होंगे आपको यूट्यूब, सॉरी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। तो आप टेलीग्राम चैनल SATGURU INSTITUTE ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। What need, what need, said Pratap Singh and bowed his princely head. Pratap Singh तीन अंग्रेजों से कहते हैं स्वीपर है उसे ले जाने की क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है। और यही कहते हुए वो अपना राजसी सर झुकाते हैं। आई हैव नो कास्ट. आगे फिर वो कहते हैं कि मेरी खुद की कोई कास्ट नहीं है, जाति नहीं है। For I myself am bearing for the dead. इसलिए मैं अपने मित्र की, फ्रेंड की अर्थी को कंधा दूंगा। वो अपने फ्रेंड की अर्थी को कंधा देने के लिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टैंजा है, O Maharaj, O passionate heart, be wise, bethink you yet, that which you lose today is lost till the last sun shall set. जो तीन अंग्रेज होते हैं वो महाराज से कहते हैं, हे महाराज, हे भावुक दिल इंसान, आप जो करने जा रहे हैं उसके बारे में थोड़ा समझदारी से सोचिए, थोड़ा सोच लीजिए दोबारा से। अगर एक बार आपने अपनी जाति को खो दिया, सदा के लिए अपनी जाति को आप खो दोगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर उन्होंने इसीलिए कहा है कि जाति खो बैठोगे क्योंकि जो हिंदू धर्म है वो ये इजाज़त नहीं देता है कि कोई भी हिंदू व्यक्ति किसी भी जाति, किसी भी धर्म के व्यक्ति के अर्थी को उठाए। तो इसीलिए यहाँ पर जो अंग्रेज लोग हैं वो उन्हें कह रहे हैं कि आप समझदारी से काम लीजिए। सो फ्रेंड्स, चलिए इस स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है,
What need does Pratap Singh refer to? Pratap Singh थे जो, उन्हें किस चीज़ की ज़रूरत थी? तो इसका आंसर है it required a fourth man to carry bier. उन्हें एक चौथे व्यक्ति की ज़रूरत थी जो अर्थी को कंधा दे सके। Question number second, who came forward to carry the bier? Bier यानी कि अर्थी को उठाने के लिए कौन सा चौथा व्यक्ति आगे आया था? तो इसका आंसर है Pratap Singh himself came forward to take the bier. Jodhpur के महाराज प्रताप सिंह खुद आगे आए थे अर्थी को उठाने के लिए। Whose bier was it? वो किसकी अर्थी उठाने के लिए आगे आए थे? तो इसका आंसर है it was a British soldier's bier, a friend of Pratap Singh. जो वो अर्थी उठाने आए थे जिस व्यक्ति की, वो व्यक्ति था ब्रिटिश सोल्जर था, जो कि प्रताप सिंह का बहुत ही अच्छा मित्र था, दोस्त था। Question number four, why did Pratap Singh say I have no caste? जो प्रताप सिंह थे, महाराज थे, उन्होंने ये क्यों कहा आई हैव नो कास्ट, मेरी कोई कास्ट नहीं है, जाति नहीं है। He said this, उन्होंने ये इसलिए कहा because he did not believe in the caste system, क्योंकि उन्हें जाति प्रथा कास्ट सिस्टम में कोई विश्वास नहीं है, वो कास्ट सिस्टम में बिलीव नहीं करते हैं।
सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारे स्टैंजा है और उसके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का एक फेसबुक पेज बना हुआ है, SATGURU INSTITUTE ऑफिशियल। आप इस फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट स्टैंजा क्या है। तो नेक्स्ट स्टैंजा है, God only knows said Pratap Singh that which I lose today. Pratap Singh कहते हैं कि सिर्फ ईश्वर ही जानते हैं कि आज मैंने क्या खोया है। And without me no one hand of man shall bear my friend away. Pratap Singh आगे कहते हैं मेरे सिवाय कोई भी व्यक्ति मेरे फ्रेंड की, मेरे दोस्त की अर्थी को हाथ नहीं लगाएगा, कोई भी व्यक्ति मेरे फ्रेंड की अर्थी को नहीं उठाएगा।
नेक्स्ट स्टैंजा है, stately and slow and shoulder high in the sight of all Jodhpur the dead went down by the rose red steps upheld by bearers four. इस स्टैंजा में पोएट बता रहे हैं कि पूरे जोधपुर की नज़रों के सामने प्रताप सिंह अपने दोस्त की अर्थी को कंधे पर लादकर पूरे आलीशान तरीके से धीमी गति से महल की सीढ़ियों से नीचे उतारते हैं और ये जो फ्रेंड की अर्थी है वो चार लोगों द्वारा उठाई गई है। सो फ्रेंड्स, इन स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, how did he feel over this loss? जो प्रताप सिंह था उसे इस लॉस पर कैसा फील हो रहा था? तो इसका आंसर है, he felt very sad at the loss. जो प्रताप सिंह थे उन्हें इस लॉस पर बहुत ज़्यादा दुख महसूस हो रहा था, उनका मन बहुत ज़्यादा दुखी था। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, what did he decided to do? उन्होंने क्या डिसाइड किया करने के लिए? तो इसका आंसर है, he decided to take his friend's bier himself. उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपने फ्रेंड की अर्थी को खुद उठाएंगे। Question number third, what did Pratap Singh say he had lost? Pratap Singh ने क्या खो दिया था? तो उन्होंने क्या खोया था? इसका आंसर है, he said that he had lost a very dear friend. वो कहते हैं कि उन्होंने बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा दोस्त अपना खो दिया था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो स्टैंजा है और उसके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ट्विटर पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है, आप ट्विटर पर SATGURU INSTITUTE को फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट स्टैंजा क्या है। नेक्स्ट स्टैंजा है, When dawn lit the lamp of grief within the burning east, there came a word to Pratap Singh, the soft word of a priest. जैसे अगले दिन का सवेरा होता है, जो दुख का दीपक होता है वो फिर से जल उठता है, यानी कि जो प्रताप सिंह होता है वो फिर से दुखी हो जाता है। जब वो अपने फ्रेंड की याद में बैठा होता है तभी उसे एक विनम्र संदेश पहुंचता है एक पुजारी का। तो नेक्स्ट स्टैंजा है, he woke and even as he woke he went forth all in white. वो उठा, जैसे ही वो उठा वो पूरे सफ़ेद कपड़े पहने हुए ही बाहर चला गया। वो ये भी भूल गया था कि जब वो किसी प्रजा से या किसी से मिलता है तो वो अपनी फॉर्मल ड्रेस पहनता है। वो इतना ज़्यादा दुखी था कि वो फॉर्मल ड्रेस पहनना भी भूल गया। And saw the Brahmans bowing there in the hard morning light.
वहाँ जाता है ब्राह्मण्स के पास और देखता है कि इतनी कठिन सुबह की रोशनी में जो ब्राह्मण्स हैं वो अपना सिर झुकाए खड़े हैं। ये जो कठिन उसके लिए सुबह इसलिए है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दुखी होता है अपनी फ्रेंड की मृत्यु पर। नेक्स्ट स्टैंजा है, Alas O Maharaj alas, O noble Pratap Singh, for here in Jodhpur yesterday befell a fearful thing. जो ब्राह्मण्स होते हैं वो महाराज से कहते हैं, हे महाराज बहुत अफसोस हुआ, बहुत अफसोस हुआ, हे महान प्रताप सिंह, हे नोबल प्रताप सिंह, आपको पता है कि कल यहाँ पर बहुत ही भयभीत करने वाली घटना घटित हुई थी। O here in Jodhpur yesterday a fearful thing befell. हाँ, यहीं पर जोधपुर में ही एक भयभीत करने वाली घटना घटित हुई थी। A fearful thing said Pratap Singh. आगे प्रताप सिंह कहते हैं, हाँ मुझे पता है, अ फियरफुल थिंग यानी कि भयभीत करने वाली जो घटना थी घटित हुई थी। God and my heart know well, मेरे ईश्वर और मेरे दिल को अच्छी तरह से पता है कि कल कौन सी घटना घटित हुई थी। सो फ्रेंड्स, इन स्टैंजास के क्वेश्चन आंसर्स नहीं हैं। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का इंस्टाग्राम पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है SATGURU INSTITUTE 98। आप इंस्टाग्राम पर SATGURU INSTITUTE को फॉलो कर सकते हैं और कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि पहले जो इंस्टाग्राम पर अकाउंट बना हुआ था SATGURU INSTITUTE ट्रिपल नाइन का, वो किसी कारण मुझे बंद करना पड़ा, तो ये नया अकाउंट है SATGURU INSTITUTE 98।
नेक्स्ट स्टैंजा है I lost a friend. Pratap Singh priest कहते हैं कि मुझे पता है कि कल जोधपुर में कौन सी घटना घटित हुई थी, मैंने अपने एक बहुत ही अच्छे दोस्त को खो दिया है। मोर फियरफुल येट, आगे से जो पुजारी हैं वो कहते हैं इससे भी भयभीत कोई घटना हुई है। When down the steps you passed in sight of all Jodhpur you lost, O Maharaj your caste. जो प्रीस्ट हैं वो महाराज से कहते हैं कि कल जब आपने पूरे जोधपुर की नज़रों के सामने अपने फ्रेंड की, अपने दोस्त की अर्थी को कंधा दिया था, कंधा देकर अपने घर की सीढ़ियों को पार किया था, तब आपने अपनी जाति को, अपनी कास्ट को खो दिया था। नेक्स्ट स्टैंजा है Then leapt the light in Pratap's eyes as the flames leaps in smoke. ये बात सुनकर जो प्रताप सिंह था वो क्रोध की ज्वाला उसकी आंखों में उत्पन्न हुई थी, यानी कि वो गुस्से से भर चुका था।
ऐसी ज्वाला उत्पन्न हुई जैसे स्मोक यानी कि धुएं में से आग की लपटें निकलती हैं। Thou priest thy soul hath never knows the word thy lips have spoke. जो प्रताप सिंह होते हैं वो पुजारी से कहते हैं, हे पुजारी, जो शब्द तुम्हारे लिप्स बोल रहे हैं उसका अर्थ तुम्हारी आत्मा कभी नहीं समझ सकती। नेक्स्ट स्टैंजा है, my caste know you there is a caste above my caste और थाइन। आगे से जो महाराज है वो प्रीस्ट से कहते हैं, मेरी कास्ट, तुम मेरी कास्ट की बात कर रहे हो, मेरी कास्ट और तुम्हारी कास्ट से ऊपर भी एक कास्ट है। Brahman and Rajput are but dust to that immortal lines. जो ब्राह्मण्स और राजपूत की कास्ट है वो उस कास्ट के सामने एक धूल मिट्टी के बराबर है। वो जो कास्ट है वो अजर है, अमर है। वाइड एज द वर्ल्ड, वो कास्ट है जो जाती है विश्व जितनी चौड़ी है। फ्री एज द एयर, हवा जितनी मुक्त है। Pure as the pool of death, मौत के जलाशय जितनी शुद्ध है। जो मौत का जलाशय होता है वो शुद्ध होता है। क्यों शुद्ध होता है? क्योंकि मौत किसी के साथ भेदभाव नहीं करती है। The caste of all earth's noble hearts, वो जो कास्ट है वो पृथ्वी के नेक दिल इंसानों की कास्ट है। Is the right soldier's faith, वो जो कास्ट है सच्चे सैनिक के विश्वास की कास्ट है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारी पोएम है वो कंप्लीट होती है। बेसिकली ये जो पोएम थी कास्ट सिस्टम पर थी। सो फ्रेंड्स, जो कास्ट सिस्टम होती है वो समाज के द्वारा बनाई गई है। लोअर कास्ट, अपर कास्ट, कोई भी व्यक्ति बर्थ से कास्ट का नहीं होता है। ये कास्ट सिर्फ सोसाइटी के द्वारा बनाई जाती है। सबसे अच्छी कास्ट होती है ह्यूमैनिटी की कास्ट, इंसानियत की कास्ट। अगर आप में ह्यूमैनिटी है तो आपकी कास्ट सबसे ऊंची कास्ट है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर, किसी पर भी पूछ सकते हैं। So thanks for watching this video. Keep watching SATGURU INSTITUTE.